अपने किश्मिष के फाइदे के बारे में जरूर सुना होगा लेकिन अगर बाद करभावास्था में किश्मिष के फाइदे की करें तो शायद आप सोच में पढ़ जाएगे क्यूंकि अधिकान श्ट्राइफूट्स की तरह किश्मिष की तासीर गर्म होती है जिस से शरीर में गर्मी बढ़ने का खत्रा बना रहता है गर्भावास्था महिलाओं के जीवन का सबसे खुशनमा समय होता है ऐसे में उनका खास ख्याल रखा जाता है गर्भावास्था के दौरान महिलाओं को सतुलित आहार के अलावा कई दूसरी चीजें ड्राइफूट्स, जूस, सूप आधी खाने के लिए दिये जाते हैं। इसलिए, किश्मिश के पॉषक तथव प्रती 100 ग्राम, कुल वसा शुन्य दशमलव 5 ग्राम, कॉलेस्ट्रॉल शुन्य मिली ग्राम, सोडियम 11 मिली ग्राम, पोटेशियम साथ सो उन्चास मिली ग्राम, कुल का अबोहाइडरेट 89 ग्राम, आहार फाइबर 3.7 ग्राम, चीनी 69 ग्राम, प्रोटीन 3.1 ग्राम, विटामिन C 3 प्रतिशत, कैल्शियम 5 प्रतिशत, लौह 10 प्रतिशत, विटामिन B 6 रिंग 10 प्रतिशत, मेगनीशियम 8 प्रतिशत कर्भावस्था में किश्मिष के फायदे किश्मिष में फाइबर प्रचुर मात्रा में पाया जाता है जिससे पेट के पाचन तंत्र को सुचारू रूप से काम करने में मदद मिलती है और कब्स की समस्या दूर होती है इसलिए गर्भावास्था के दोरान महिलाओं को किश्मिश का सेवन जरूर करना चाहिए किश्मिश में 100 ग्राम में से 89 ग्राम कॉबो हाइडरेट यानी उर्जा मिलती है इसलिए गरभावास्था के दोरान महिलाओं को नियमित रूप से किशमिश का सेवन करना चाहिए इससे उनके शरीर को पूरे दिन के लिए जरूरी और जा आसानी से मिल जाएगी गरभावास्था में किशमिश का सेवन करने से हड़िया मजबूत बनती हैं क्यूंकि किश्मिश में केल्शियम के साथ ही उचित मात्रा में मेगनीशियम पाया जाता है। इसलिए किश्मिश का सेवन करना मा की सेहतमंद बनाए रखने के साथ ही शिशु के विकास में भी फायदा पहुंचाता है। गर्भावास्था के दौरान किश्मिश का सेवन करने से महिलाओं में होने वाली एनिमिया यानी खुम की कमी की शिकायत भी दूर होती है क्योंकि किश्मिश में विटामिन बीच है, पोटेशियम और ग्लुकोज फ्रेक्टोज पाया जाता है जिससे एनरजी लेवल बढ़ता है और कमजोरी दूर होती है हमारे द्वारा दी गई जानकारी को पहले करके देखें उसके बाद अगर आपको हमारा ये तरीका पसंद आएं तो हमें कमेंट द्वारा जरूर बताएं और हमारे चैनल को वह अगली वीडियो देखने के लिए अभी सब्सक्राइब करें हाश्मी.com चैनल और हाँ बेल आ